नमस्कार दोस्तों, मैं रवि गोल स्वागत करता हूं आप सभी का udaan ias academy के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता होगा, व्यापम ने सहकारिता विभाग के विभिन्न पदों के लिए विज्ञापन जारी कर दिया है। कुल तीन पदों के लिए यह भर्ती परीक्षा आयोजित होगी। तो बहुत बड़ी भर्ती परीक्षा है, बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। आज के इस वीडियो में मैं आपके सामने उपस्थित हुआ हूं इसी भर्ती परीक्षा के संबंध में बातचीत करने के लिए। क्या योग्यता रखी गई है, क्या पाठ्यक्रम है, किस प्रकार से आप एक महीने में तैयारी कर सकते हैं, क्योंकि व्यापम ने डेट भी जारी कर दी है, एग्जाम की डेट व्यापम ने जारी कर दी है। लगभग एक महीने का समय है, तो इस एक महीने के समय में किस प्रकार से तैयारी करनी है, क्या रणनीति होनी चाहिए, इन सभी बातों पर चर्चा करने के लिए मैं आज आपके सामने उपस्थित हुआ हूं। चलिए देखते हैं। सबसे पहले विज्ञापन जो व्यापम के द्वारा जारी किया गया है 6 सितंबर 2023 को, इसमें आप देख सकते हैं पदों के नाम लिखे हुए हैं। सहायक प्रबंधक मतलब फील्ड ऑफिसर, कार्यालय सहायक, सामान्य सहायक, समिति प्रबंधक, कनिष्ठ प्रबंधक, कनिष्ठ प्रबंधक संवर्ग मतलब ट्रेजरी विशेषज्ञ या मुख्य लेखापाल बोल सकते हैं, उप प्रबंधक, सहायक प्रबंधक भर्ती परीक्षा के संबंध में विज्ञापन जारी किया गया है 6 सितंबर 2023 को। कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स लिखी हुई हैं, देख सकते हैं आप। ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने की प्रारंभिक तिथि 6 सितंबर 2023, ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने की अंतिम तिथि 23 सितंबर 2023। तो समय रहते अपना आवेदन आप लोग कर सकते हैं। त्रुटि सुधार के लिए आपको बोला है 24 सितंबर 2023 से 26 सितंबर 2023। इंपॉर्टेंट डेट आप देख सकते हैं, परीक्षा की तिथि संभावित 15 अक्टूबर 2023, दिन रविवार। अब देखिए दो परीक्षाएं हैं, सहायक प्रबंधक, कार्यालय सहायक, सामान्य सहायक, इसके लिए एक अलग परीक्षा होगी, और कनिष्ठ प्रबंधक, कनिष्ठ प्रबंधक संवर्ग मतलब जो ट्रेजरी विशेषज्ञ या मुख्य लेखापाल बोल सकते हैं, उप प्रबंधक, सहायक प्रबंधक, इसके लिए अलग परीक्षा होगी। अभी देखेंगे मैक्सिमम लोग जो एलिजिबल हैं वो किस परीक्षा के लिए एलिजिबल हैं, इसकी बातचीत करेंगे अभी। इनका समय अभी दिया नहीं गया है विज्ञापन में, इसका समय व्यापम जल्द ही आपको बता देगा। तो परीक्षा की तिथि अभी तो संभावित लिखा है, लेकिन व्यापम के जितने भी विज्ञापन जारी होते हैं उसमें परीक्षा की तिथि के आगे संभावित लिखा ही रहता है। तो जो बच्चे ऐसा सोचते हैं कि संभावित लिखा है मतलब चेंज हो सकता है, तो ध्यान रखिएगा कुछ कारण हुआ तो ही चेंज होगा, अदरवाइज ये एग्जाम अक्टूबर में 15 तारीख को कंफर्म होगा, क्योंकि व्यापम के जितने भी विज्ञापन जारी होते हैं उसमें परीक्षा के तिथि के आगे संभावित मेंशन करता ही है। अब दो परीक्षाएं हैं, दो परीक्षाएं, दोनों में क्या क्या है, क्या योग्यता होनी चाहिए, क्या पाठ्यक्रम है, इस पर बातचीत करेंगे। लेकिन उससे पहले एक नए बैच की जानकारी मैं आपको देना चाहता हूं। वो नया बैच कौन सा है, उस नए बैच की जानकारी देख लीजिए आप लोग। तो सहकारिता विभाग के विभिन्न पदों के लिए, सहकारिता विभाग के विभिन्न पदों के लिए हमारे यहां 11 सितंबर से एक बैच आरंभ हो रहा है। 11 सितंबर से एक बैच आरंभ हो रहा है। ध्यान रखिएगा, एक और बैच हमने पहले भी बताया था आपको, ये वाला बैच जहां पर हमने बोला था राजस्व निरीक्षक, छात्रावास अधीक्षक और सहकारिता विभाग के विभिन्न पदों हेतु, मतलब ये एक कॉम्बो बैच था जिसमें हम इन सारे एग्जाम्स की तैयारी कराते हैं आपको। लेकिन एग्जाम की डेट बहुत पहले आ चुकी है, तो ध्यान रखेंगे ये बैच तो आरंभ होगा ही, लेकिन एक सेपरेट बैच हम ला रहे हैं पहले सहकारिता विभाग के विभिन्न पदों हेतु। सहकारिता विभाग के जो तीन सौ अंठानवे पद निकले हैं, तीन सौ अंठानवे पदों के लिए एक सेपरेट बैच हम चला रहे हैं। ये सेपरेट बैच है सहकारिता विभाग के विभिन्न पदों हेतु। नई बैच है, सिटी प्लाजा ब्रांच में ये बैच आरंभ होगा 11 सितंबर से। 11 सितंबर मतलब सोमवार से। समय होगा शाम साढ़े चार बजे से साढ़े आठ बजे तक। प्रतिदिन चार चार घंटे की क्लासेस चलेंगी। तो प्रतिदिन चार चार घंटे की क्लासेस होंगी। क्या क्या कवर कराएंगे अभी आपको मैं सिलेबस के साथ पूरा समझाऊंगा। अभी मैं पूरा का पूरा विज्ञापन जो व्यापम ने जारी किया, पूरा विज्ञापन है, पूरा आपको बताऊंगा क्या योग्यता है, क्या पाठ्यक्रम है, किस प्रकार से आगे बढ़ना है, सारी बातें समझाऊंगा। ये बैच की जानकारी मैं आपको देना चाहता हूं। अगर आप सहकारिता विभाग के विभिन्न पदों हेतु तैयारी करना चाहते हैं, ध्यान रखिए ग्रेजुएशन मांगा है, पीजीडीसीए मांगा है। मैक्सिमम लोग जो एलिजिबल हैं जिस पद के लिए, वहां पर वो ग्रेजुएशन और पीजीडीसीए मांगा है। ग्रेजुएशन किसी भी फील्ड से होना चाहिए, साथ में पीजीडीसीए। इस बारे में चर्चा करूंगा मैं अभी। ये बैच की बात कर रहा हूं मैं, 11 सितंबर से ये बैच हम आरंभ कर रहे हैं। समय है शाम साढ़े चार बजे से साढ़े आठ बजे तक। जो सहकारिता विभाग के एग्जाम के लिए ही तैयारी करना चाहते हैं, बस जो केवल सहकारिता विभाग के एग्जाम के लिए तैयारी करना चाहते हैं, इसी एग्जाम को फोकस करना चाहते हैं, जो शैक्षणिक योग्यता फुलफिल करते हैं, मतलब स्नातक प्लस पीजीडीसीए, जो मैक्सिमम लोग जो एलिजिबल हैं जिस एग्जाम के लिए उसकी बात कर रहा हूं मैं। कौन से एग्जाम की बात कर रहा हूं तो ध्यान से समझिए मैं कौन से एग्जाम की बात कर रहा हूं। ये सहायक प्रबंधक, कार्यालय सहायक, सामान्य सहायक, इस एग्जाम की बात कर रहा हूं मैं। ये जो पहले नंबर का एग्जाम है, इसके लिए शैक्षणिक योग्यता क्या मांगा है, स्नातक किसी भी स्ट्रीम से होना चाहिए प्लस पीजीडीसीए। सेकंड वाले में अलग-अलग क्राइटेरिया रखा है, उस पे आऊंगा मैं। तो मैक्सिमम जो लोग तैयारी करेंगे, जो एलिजिबल हैं, वो पहले वाले एग्जाम के लिए एलिजिबल हैं, जहां पर मांगा क्या है वो, तो स्नातक मांगा है और साथ में पीजीडीसीए मांगा है। सेकंड वाले की बात करूंगा मैं, सेकंड वाले की बात करूंगा, दिखाऊंगा क्या-क्या शैक्षणिक योग्यता है, पाठ्यक्रम क्या है।
लेकिन जो सहकारिता विभाग के पद के लिए तैयारी करना चाहते हैं, केवल इसी एग्जाम पे केवल फोकस कर रहे हैं, वो बच्चे 11 सितंबर शाम साढ़े चार बजे से हमसे जुड़ सकते हैं। सहकारिता विभाग के जितने भी पद निकले हैं, तीन सौ अंठानवे पद, इसके लिए ये बैच चलाया जाएगा। समय होगा शाम साढ़े चार बजे से साढ़े आठ बजे तक। क्या-क्या विषय शुरू में लगेंगे उस पर बात करूंगा मैं, सिलेबस दिखा के बात करूंगा। क्लासेस ऑफलाइन भी है, ऑनलाइन लाइव है, दोनों ही मोड पर क्लासेस चलेंगी। प्रत्येक क्लास का रिकॉर्डेड वीडियो भी आपको दिया जाएगा, प्रत्येक क्लास का रिकॉर्डेड वीडियो आपको दिया जाएगा। प्रत्येक क्लास का रिकॉर्डेड वीडियो के साथ साथ पीडीएफ भी आपको दिया जाएगा। एग्जाम ओरिएंटेड तैयारी कराएंगे, कम समय में अधिकतम तैयारी। जैसे हमने सब इंस्पेक्टर की तैयारी कराई, शिक्षक भर्ती की तैयारी कराई, महिला पर्यवेक्षक की तैयारी कराई, लेबर इंस्पेक्टर की तैयारी कराई और बहुत शानदार तरीके से कराई है। सारा कुछ क्लास नोट से आया है। व्यापम का दायरा हमको पता है, जितने फैकल्टीज हमारे हैं वो बहुत एक्सपीरियंस्ड हैं, मतलब उनको पता है व्यापम कहां से क्वेश्चंस देता है। महिला पर्यवेक्षक का एक महीना में हमने लगभग 100% क्वेश्चंस अपने क्लास नोट से फंसाए हैं, 100% क्वेश्चंस। आप महिला पर्यवेक्षक में जो बच्चे हमसे जुड़े थे उनसे बातचीत करिए, 100% क्वेश्चंस लगभग, मैं बता रहा हूं आपको, पूरे क्लास नोट से आए हैं। तो कम समय में मैक्सिमम तैयारी हमारी कराने की जो पिछले कुछ बैचेस में हमने कराया भी है, चाहे वो सब इंस्पेक्टर हो, चाहे वो शिक्षक भर्ती हो, लेबर इंस्पेक्टर हो, इसके अलावा महिला पर्यवेक्षक, एक एक महीने में हमने पूरे सिलेबस को बहुत शानदार तरीके से उनको पढ़ाया है। मैक्सिमम चीजें क्लास नोट से आई है, मैक्सिमम चीजें जो बची खुशी कसर जो थी वो हमने मैराथन क्लास में निकाली है। मैराथन क्लासेस हम लेकर आए सात सात घंटे की एक एक विषय की, तो बहुत शानदार तरीके से हम तैयारी कराए हैं। तो वही बता रहा हूं, एक महीने लगभग ये बैच चलेगा, 11 सितंबर से आरंभ होगा, 15 तारीख को तो पेपर है, तो लगभग एक महीने ये बैच चलेगा। लास्ट में हम मैराथन क्लासेस लेकर आएंगे, हम हमेशा की तरह लास्ट में मैराथन क्लासेस लेकर आएंगे। तो 11 सितंबर से ये बैच आरंभ हो रहा है। समय है शाम साढ़े चार बजे से साढ़े आठ बजे तक। क्लासेस ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों ही मोड पर चलेंगी, दोनों ही मोड पर। आप ऑफलाइन अगर हमसे जुड़ना चाहते हैं तो आपको हमारे सिटी प्लाजा ब्रांच में आना होगा। सिटी प्लाजा ब्रांच का एड्रेस आप देख सकते हैं। ऑनलाइन तो आप कहीं से भी घर बैठे हमसे जुड़ सकते हैं। अगर आपको ऑनलाइन क्लास की लिंक चाहिए तो आप दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। ये नंबर्स लिखे हुए हैं, आप इनमें व्हाट्सएप कर दीजिए, आपको ऑनलाइन क्लास की लिंक दे दी जाएगी। आप वहां पे जाकर दो दिन का डेमो भी देख सकते हैं। दो दिन का डेमो रहेगा तो दो दिन का डेमो भी आप देख सकते हैं। आप इनमें से किसी भी नंबर पे व्हाट्सएप कर दीजिए, eight one two zero two three double four two four, ये नंबर लिखा हुआ है, देख सकते हैं आप, eight one two zero two three double four two four, इस नंबर पे व्हाट्सएप करिए, आपको ऑनलाइन क्लास की लिंक दे दी जाएगी, जहां पर जाकर आप डेमो क्लास देख सकते हैं। लाइव देखेंगे, लाइव।
रिकॉर्डेड वीडियोस तो मिलेंगे ही, प्रत्येक क्लास का रिकॉर्डेड वीडियो मिलेगा, लेकिन आप लाइव अटेंड करेंगे क्लास को, जो भी डाउट्स आते हैं वहीं पे क्लियर कर सकते हैं आप। इसके अलावा रिकॉर्डेड वीडियोस, पीडीएफ की सर्विस तो हम दे ही रहे हैं, लेकिन आपको लाइव क्लास की सुविधा भी हमारे यहाँ मिलेगी। जो बच्चे ऑफलाइन हमसे जुड़ेंगे उनको ऑनलाइन की सुविधा हम देंगे, मतलब जो बच्चे हमसे ऑफलाइन जुड़ते हैं उनको ऑनलाइन की सारी सुविधा मिलेगी। कभी अगर क्लास आप नहीं आ पाते तो घर बैठे आप लाइव देख सकते हैं, रिकॉर्डेड वीडियोस देख सकते हैं। तो ऑफलाइन ज्वाइन करने वाले प्रत्येक बच्चे को ऑनलाइन की सुविधा भी दी जाएगी। कम समय में अधिकतम तैयारी कराएँगे हम। एक महीने में देखा जाए तो सिलेबस कभी पूरा नहीं होता है, लेकिन क्या पढ़ाना है, कहां से क्वेश्चंस आएंगे, हमको पता है। ये ये हमने पहले प्रूफ भी किया है, चाहे वो सब इंस्पेक्टर हो, शिक्षक भर्ती परीक्षा हो, महिला पर्यवेक्षक परीक्षा हो, हमने यहां पर प्रूफ भी किया है कि कम समय में हम अधिकतम तैयारी करा सकते हैं और बहुत शानदार तरीके से करा सकते हैं। जितने बच्चे हमसे पढ़े महिला पर्यवेक्षक में, जितनी महिलाएं हमारे यहाँ एडमिशन ली थी रेगुलर क्लास में, जिन्होंने पढ़ा है, छह छह सात सात घंटे बैठे हैं वो हमारे साथ में, नौ नौ घंटे तक बैठे हैं, हमने भी लगातार नौ नौ घंटे क्लास ली है, लेकिन सभी का पेपर बहुत शानदार गया है, बहुत शानदार पेपर बनाया है। चाहे वो मैथ्स का सेक्शन हो, चाहे वो रीजनिंग का सेक्शन हो, चाहे वो भाग एक जो योजनाएं और कार्यक्रम का सेक्शन हो, चाहे वो लैंग्वेज का सेक्शन हो, चाहे जीएस का हो, बहुत शानदार तरीके से हमने क्लासेस चलाई हैं। तो हम पे विश्वास रखिए, हमसे जुड़िए, बहुत शानदार तरीके से ये बैच भी चलेगा। एक महीने में आपको हम ऐसा बना देंगे कि आपका पेपर अच्छा जाए और मैक्सिमम चीजें आपको क्लास नोट से ही मिल जाएंगी। तो 11 सितंबर से हमसे आप जुड़ सकते हैं। 11 सितंबर से ये क्लासेस आरंभ हो रही हैं, जिसको केवल सहकारिता विभाग के पदों के लिए तैयारी करनी है, जो केवल इसी एग्जाम के लिए फिलहाल फोकस कर रहा है, जो शैक्षणिक योग्यता को फुलफिल करता है। शैक्षणिक योग्यता मतलब स्नातक प्लस पीजीडीसीए, स्नातक होना चाहिए किसी भी स्ट्रीम में, प्लस पीजीडीसीए अगर है तो आप इस एग्जाम में एप्लीकेबल हैं, इस एग्जाम में आप अप्लाई कर सकते हैं। तैयारी करने के लिए आप हमसे जुड़िए 11 सितंबर से शाम साढ़े चार बजे से साढ़े आठ बजे तक। ऑफलाइन ऑनलाइन किसी भी मोड पर जुड़ सकते हैं। रिकॉर्डेड वीडियोस मिलेगा, पीडीएफ मिलेगा, एग्जाम ओरिएंटेड तैयारी है एक विशेष रणनीति के साथ। हमारी टीम ने एक रणनीति बनाई है जिसके तहत हम पूरे सिलेबस को बहुत शानदार तरीके से कवर करेंगे। कम समय में अधिकतम तैयारी हम आपको करा के देंगे। ऑनलाइन क्लास के लिए आप किसी भी नंबर पे व्हाट्सएप करिए, इस बैच का नाम लिखकर आपको ऑनलाइन क्लास की लिंक दे दी जाएगी। इसके अलावा जिस बैच की मैं बात कर रहा था, पहले भी मैंने एक वीडियो जारी किया था इस बैच को लेकर, तो ध्यान रखिए यहां पर सहकारिता विभाग के पदों के लिए तैयारी नहीं कराई जाएगी। जो बच्चे सहकारिता विभाग के लिए एलिजिबल हैं, मेरा सजेशन ये होगा, सहकारिता विभाग के लिए अगर आप एलिजिबल हैं तो आप उसके लिए बिल्कुल तैयारी में लग जाइए। अगर आपका स्नातक प्लस पीजीडीसीए है तो आप लगे रहिए सहकारिता विभाग के पदों के लिए, क्योंकि यहां पर तीन सौ अंठानवे पद हैं, कम नहीं होते हैं ये। अगर आप एलिजिबल हैं तो आप इस एग्जाम के लिए लग जाइए। अगर आप एलिजिबल नहीं हैं तो आप आरआई, छात्रावास अधीक्षक, पटवारी, इनकी तैयारी करते रहिए, ये पद भी आएंगे।
हमने एक वीडियो जारी किया था कि अभी पद आने वाले हैं, देखिए उसके अगले दिन पद आया था। तो मैं ये भी बोल रहा कि आरआई और छात्रावास अधीक्षक का पद भी आने का संभावना है, पटवारी का पद भी आने का संभावना है, क्योंकि नारायणपुर वाला भर्ती को निरस्त कर दिया है। जो मेरिट बेसिस पे ट्वेल्थ में मेरिट बेसिस पे जो भर्ती होने वाला था वो निरस्त कर दिया है, तो पटवारी का भर्ती भी होने का संभावना है। तो अगर आप सहकारिता विभाग के पदों के लिए तैयारी नहीं कर रहे हैं, उसमें शैक्षणिक योग्यता फुलफिल नहीं कर रहे हैं, तो भी आप अपनी तैयारी को जारी रखिए। आरआई, छात्रावास अधीक्षक और पटवारी, अगर आप इस बैच को देख सकते हैं तो इस बैच में हम आरआई का, छात्रावास अधीक्षक का और पटवारी का इन पदों के लिए तैयारी कराएँगे। तो आप इस पद से जुड़ना चाहते हैं तो ये, आप इस कक्षा से जुड़ना चाहते हैं तो ये कक्षा 11 सितंबर से आरंभ होगी। उसी दिन समय होगा शाम साढ़े पांच बजे से साढ़े आठ बजे तक। तो सहकारिता विभाग का जो यहाँ पर पद निकला है उसकी तैयारी इस बैच में हम नहीं कराएँगे, उसके लिए हमने सेपरेट बैच प्लान किया है, वो सेपरेट बैच ये है। 11 सितंबर से ही आरंभ हो रहा है समय, लेकिन एक घंटा हमने पहले किया, साढ़े चार से साढ़े आठ, चार घंटे की क्लास चलेगी। अगर आप इस एग्जाम के लिए एलिजिबल नहीं हैं, इस एग्जाम को देना नहीं चाहते हैं, आप आरआई, छात्रावास अधीक्षक और पटवारी के पद के लिए तैयारी करना चाहते हैं तो आप इस बैच से जुड़ सकते हैं। ये बैच भी 11 सितंबर से ही आरंभ हो रहा है, समय शाम साढ़े पांच बजे से साढ़े आठ बजे तक। क्लासेस ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों ही मोड पर संचालित होंगी। ऑफलाइन क्लास के लिए आपको हमारे सिटी प्लाजा ब्रांच में आना होगा। ऑनलाइन तो आप कहीं से भी घर बैठे जुड़ सकते हैं। प्रत्येक क्लास का रिकॉर्डेड वीडियो और पीडीएफ दिया जाएगा। एग्जाम ओरिएंटेड तैयारी है, ध्यान रखिए न्यूनतम शुल्क है। तो ये दो बैच आरंभ हो रहे हैं हमारे यहाँ। वापस से बताना चाहूंगा, सहकारिता विभाग के पदों के लिए तैयारी करना चाहते हैं, अगर इस एग्जाम में फोकस आपका है पूरा पूरा तो आप इस बैच से जुड़ सकते हैं। अगर आप आरआई, पटवारी, छात्रावास अधीक्षक इन एग्जाम्स को देख रहे हैं तो आप इस बैच से जुड़ सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं सहकारिता विभाग के विभिन्न पदों हेतु जो शैक्षणिक योग्यता रखी गई है, जो पाठ्यक्रम रखा गया है वो क्या है, किस प्रकार का है, उस पर बातचीत करते हैं। देखिए तो ये कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स जो मैंने आपको बताई। अब इसके दूसरे विज्ञापन पे आते हैं। ये देखिए, ये विज्ञापन पे आते हैं। ये विज्ञापन में अगर आप जाएंगे तो यहां पर देखिए कार्यालय सहायक, इसके रिक्त पद लिखे हुए हैं कितने हैं, लेवल सिक्स का जो है एग्जाम है ये। इसके बाद अगर आप जाएंगे नीचे तो आप देख सकते हैं सहायक प्रबंधक, सामान्य सहायक, समिति प्रबंधक। ये पद के लिए जो मैंने एग्जाम बताया था जो सुबह होगा, मैक्सिमम बच्चे इसी एग्जाम के लिए एलिजिबल रहेंगे। ये देखिए चार पद हैं, कार्यालय सहायक है, सहायक प्रबंधक है, सामान्य सहायक है और समिति प्रबंधक है। पदों की संख्या आप देख सकते हैं, बहुत सारे पद हैं। समिति प्रबंधक के पद लिखे हुए हैं, आप आएंगे यहां पर देख सकते हैं सामान्य सहायक के पद हैं, सहायक प्रबंधक के पद लिखे हुए हैं। यहां पर आप आएंगे तो देख सकते हैं कार्यालय सहायक के पद लिखे हुए हैं। लेवल सिक्स का एग्जाम है ये, देख सकते हैं लेवल सेवन का है, लेवल फाइव का है और ये वाला एग्जाम जो है लेवल फोर का है। तो पदों की संख्या मैक्सिमम जो है वो पहले वाले एग्जाम के लिए ही है, मैक्सिमम पद इसी में है। तीन सौ अंठानवे में जो मैक्सिमम पद आप देखेंगे तो मैक्सिमम पद इसी एग्जाम के लिए है। अब यहां पे अगर आप आएंगे तो देखिए क्या-क्या इसमें बातें की गई हैं। शैक्षणिक योग्यता की अगर बात करें तो 31 अगस्त 2023 तक, 31 अगस्त 2023 तक, मतलब इस तिथि पर आपके पास क्या होना चाहिए, तो आपके पास स्नातक उपाधि होनी चाहिए। किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से 50% अंकों सहित स्नातक उपाधि के साथ मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से पीजीडीसीए, सब में वही लिखा हुआ है, सब में वही लिखा हुआ है। मतलब मिनिमम 50% आपका होना चाहिए जो बनता है, एग्रीगेट बनता है जो आपका ग्रेजुएशन में मिनिमम 50% होना चाहिए, साथ में पीजीडीसीए। तो 50% के साथ मिनिमम आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए, मिनिमम 50 मतलब 50 और उससे ऊपर चलेगा, साथ में पीजीडीसीए। तो स्नातक प्लस पीजीडीसीए, डीसीए नहीं चलेगा मेरे ख्याल से, क्योंकि क्लियर लिख दिया यहाँ पे कि स्नातक के साथ पीजीडीसीए ही होना चाहिए। तो फिलहाल तो ये पीजीडीसीए ही लिखा है। अब डीसीए वाले ऐसा बोल रहे हैं कि वो जा रहे हैं, एक बार बातचीत करेंगे, शायद उसको भी एलिजिबल कर दे, लेकिन जो विज्ञापन जारी हुआ है उसमें तो स्नातक प्लस पीजीडीसीए लिखा है। तो ये शैक्षणिक योग्यता हो गई, चारों पदों में वही है, देख सकते हैं, स्नातक उपाधि के साथ कंप्यूटर में पीजीडीसीए, सब में वही लिखा हुआ है। अच्छा, यहां पर देख सकते हैं इन तीन पदों के लिए मिनिमम आपको बोला है पचास प्रतिशत, लेकिन ये वाले पद के लिए समिति प्रबंधक के लिए मिनिमम पचास परसेंट की बाध्यता नहीं है। शुरू के तीन पदों के लिए ये देखिए बोला हुआ है पचास प्रतिशत अंक, पचास प्रतिशत अंक, पचास प्रतिशत अंक। यहां पर किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से स्नातक उपाधि के साथ कंप्यूटर में पीजीडीसीए, यहां पर पचास प्रतिशत अंक लिखा नहीं है वो। तो जनरली सभी बच्चों का मिनिमम पचास परसेंट रहता है देखा जाए तो। तो ये तो हो गया आपका शैक्षणिक योग्यता 31 अगस्त तक होना चाहिए, मतलब पीजीडीसीए का डिग्री भी अगर आप देख रहे हैं तो 31 अगस्त से पहले का ही होना चाहिए, 31 अगस्त या उससे पहले का होना चाहिए आपके पीजीडीसीए का डिग्री, ध्यान रखिएगा। ग्रेजुएशन भी आपका 31 अगस्त तक हो जाना चाहिए। ये वेतनमान लिखा हुआ है, इस पे बातचीत नहीं करते हैं क्योंकि फिलहाल एग्जाम तो निकले कोई सा, तो वेतनमान पे बात नहीं करते हैं। आयु सीमा देख सकते हैं, 1 जनवरी 2023 को 21 वर्ष की आयु पूर्ण कर ली हो तथा 35 वर्ष से अधिक ना हो। मतलब 1 जनवरी 2023 जो 2023 का पहला महीने का पहला दिन था, तब तक आपका 21 साल पूरा हो जाना चाहिए, 21 से कम ना हो और 35 से अधिक ना हो, साफ साफ लिखा हुआ है। तो ये आयु सीमा लिखी हुई है, देख सकते हैं आप।
इसके बाद जो काम की चीज है वो काम की चीज क्या है, तो सीधे उसी में आ रहा हूं मैं। देखिए काम का है ये परीक्षा योजना, ये काम का है। देख सकते हैं परीक्षा योजना में क्या लिखा हुआ है, तो परीक्षा योजना में लिखा हुआ है लिखित परीक्षा भाग एक, विषय छत्तीसगढ़ का सामान्य ज्ञान, छत्तीसगढ़ी भाषा का ज्ञान। इसके बाद भाग दो में क्या क्या लिखा हुआ है, सहकारिता अधिनियम एवं बैंकिंग संबंधी सामान्य ज्ञान, गणितीय एवं तार्किक योग्यता, हिंदी भाषा ज्ञान, अंग्रेजी भाषा ज्ञान, कंप्यूटर संबंधी ज्ञान, भाग एक और भाग दो। लेकिन खास बात क्या है, थोड़ा ध्यान देना, बताऊंगा कहां से कितने प्रश्न पूछे जाएंगे। खास बात क्या है देखो यहां पर क्या बोल रहा है, देखिए सीधी भर्ती के पदों पर चयन हेतु अभ्यर्थी को छत्तीसगढ़ का सामान्य ज्ञान और छत्तीसगढ़ी भाषा के ज्ञान संबंधी लिखित परीक्षा में न्यूनतम 50 प्रतिशत अंक या उससे अधिक अंकों सहित उत्तीर्ण होना अनिवार्य होगा। समझ आ रहा है? मतलब ये जो भाग एक है यहां पर न्यूनतम आपका 50 प्रतिशत तो होना ही चाहिए। अभी बताऊंगा, यहां से 10 प्रश्न पूछे जाएंगे, यहां से 10 प्रश्न, कुल 20 प्रश्न 20 अंक के, तो आपका मिनिमम 50 परसेंट मतलब 10 अंक मिनिमम आना चाहिए, 10 अंक मिनिमम, एकदम क्लियर लिख दिया है। अगर भाग एक में आपका 10 अंक मिनिमम नहीं आ रहा है तो आप सीधे सीधे बाहर हो जाएंगे एग्जाम से, आपका भाग दो चेक ही नहीं होगा। एकदम क्लियर शब्दों में लिख दिया है, इसको भूलना मत भाई। 50 परसेंट अंक या उससे अधिक अंकों सहित उत्तीर्ण होना अनिवार्य होगा। लिखित परीक्षा भाग एक में निर्धारित अंकों का न्यूनतम 50 प्रतिशत अंक या उससे अधिक अंक प्राप्त करना अनिवार्य होगा। लिखित परीक्षा भाग एक में 50 प्रतिशत अंक से कम अंक अर्जित करने वाले अभ्यर्थी चयन हेतु अपात्र होंगे। ऐसे अभ्यर्थी जो भाग एक परीक्षा में न्यूनतम 50 परसेंट अंक या उससे अधिक अंक अर्जित करते हैं, उन्हें पात्र मानते हुए उनके द्वारा लिखित परीक्षा भाग दो में प्राप्त कुल अंकों के आधार पर प्राप्तांक सूची तैयार की जाएगी। इसमें जो लिखा है उसके अकॉर्डिंग क्या बोल रहा है कि भाग एक को आप क्वालिफाई कर लो, मिनिमम 50 परसेंट लाकर, मतलब 20 नंबर का होगा तो मिनिमम 10 नंबर आपका आना चाहिए। उसके बाद जो मेरिट बनेगा वो भाग दो से बनेगा, इसके अकॉर्डिंग तो वही बोल रहा है। जनरली होता क्या है, फिर दोनों को मिला के मेरिट बनता है। जैसा कि आप देखेंगे हॉस्टल वार्डन में होता है, कंप्यूटर 50 नंबर का होता है, मिनिमम आपको 25 नंबर लाना है, लेकिन जब मेरिट बनता है तो नंबर ऐड होता है कंप्यूटर का। लेकिन यहां पर जो बोल रहा है उसमें साफ साफ बोल रहा है, देखिए भाग एक में जो मिनिमम 50 परसेंट लाएंगे वो पात्र हो जाएंगे और उनके द्वारा लिखित परीक्षा मतलब भाग दो में प्राप्त कुल अंकों के आधार पर प्राप्तांक सूची तैयार की जाएगी। समझ आ रहा है? तो इसमें तो ऐसा ही लिखा है कि भाग दो का देखा जाएगा, मेरिट लिस्ट जो बनेगा वो भाग दो के आधार पर बनेगा। भाग एक में क्वालिफाई करना है, लेकिन कम नहीं है, 50 परसेंट सीधे सीधे 10 नंबर लाना है उसमें, और मेरिट जो बनेगा वो भाग दो से बनेगा, इसके अकॉर्डिंग जो लिखा हुआ है इसमें। इसके बाद काम की बात में आते हैं। काम की बात क्या है, तो सीधे काम की बात में आता हूं मैं। तो काम की बात क्या है, तो काम की बात इसमें है या नहीं देख लीजिए, कितने नंबर का कितना है, इसमें लिखा नहीं है क्या, देखिए बता दे रहा हूं मैं आपको कितने कितने नंबर का होगा। तो लिखित परीक्षा कुल होगी आपकी, देख लीजिए लिखित परीक्षा कहां से कितना प्रश्न पूछा जाएगा। दस प्रश्न पूछा जाएगा छत्तीसगढ़ के सामान्य ज्ञान से, दस प्रश्न। दस प्रश्न पूछा जाएगा छत्तीसगढ़ी भाषा के ज्ञान से, ये बीस प्रश्न हो गए, बीस प्रश्न हो गए, जिसमें दस प्रश्न आपको सही करने ही होंगे, दस प्रश्न आपको एकदम सही करने होंगे। उसके बाद सहकारिता अधिनियम एवं बैंकिंग संबंधी, यहां से प्रश्नों की संख्या ज्यादा कर दी गई है, यहां से प्रश्नों की संख्या ज्यादा कर दी गई है। ध्यान दीजिए, यहां पर जो सहकारिता अधिनियम एवं बैंकिंग संबंधी लिखा है भाग, यहां पर 25 प्रश्न पूछे जाएंगे। देखिए, छत्तीसगढ़ का सामान्य ज्ञान 10 प्रश्न, छत्तीसगढ़ी भाषा का ज्ञान 10 प्रश्न, सहकारिता अधिनियम एवं बैंकिंग परीक्षा यहां से पूछे जाएंगे 25 प्रश्न, बड़ा वेटेज है। सामान्य ज्ञान का 10 प्रश्न, गणितीय एवं तार्किक योग्यता 10 प्रश्न, हिंदी भाषा का ज्ञान 10 प्रश्न, अंग्रेजी भाषा का ज्ञान 10 प्रश्न, कंप्यूटर संबंधी ज्ञान 15 प्रश्न। कुल 100 प्रश्न हो गए। लेकिन जैसा लिखा है विज्ञापन में उसके अकॉर्डिंग तो यही लग रहा है कि मेरिट जो बनेगा वो बनेगा भाग दो से, और भाग एक आपको क्वालिफाई करना है, बस भाग एक क्वालिफाई करना है। तो 10 प्रश्न पूछे जाएंगे छत्तीसगढ़ का सामान्य ज्ञान से, 10 प्रश्न छत्तीसगढ़ी भाषा के ज्ञान से, 25 प्रश्न पूछे जाएंगे ये वाले भाग से, मतलब कि पहला वाला जो विषय लिखा है सहकारिता अधिनियम एवं बैंकिंग संबंधी, नया लगेगा आपको थोड़ा सा। सामान्य ज्ञान 10 प्रश्न, गणितीय एवं तार्किक योग्यता 10 प्रश्न, हिंदी भाषा ज्ञान 10 प्रश्न, अंग्रेजी भाषा ज्ञान 10 प्रश्न और कंप्यूटर संबंधी ज्ञान 15 प्रश्न। ये है, आप देख सकते हैं एग्जाम आपको 100 प्रश्न कुल देने होंगे। एक अलग से आप विज्ञापन देखेंगे जारी किया था इसने, अलग से एक विज्ञापन जारी किया गया है, एक अलग से विज्ञापन जारी किया गया। ध्यान दीजिए, 50% वाला साफ साफ लिखा है कि लिखित परीक्षा भाग दो में प्राप्त कुल अंकों के आधार पर प्राप्तांक सूची तैयार की जाएगी। तो एक अलग से विज्ञापन जारी हुआ जिसमें सिलेबस को और डिस्क्राइब किया है वो। उससे पहले अपन देखते हैं कि एक और जो एग्जाम होगा, कनिष्ठ प्रबंधक, कनिष्ठ प्रबंधक संवर्ग, ट्रेजरी विशेषज्ञ, मुख्य लेखापाल, उप प्रबंधक और सहायक प्रबंधक। इसके लिए पदों की संख्या बहुत कम है। देखिए यहां पर तीन ही पद हैं, यहां पर दो पद हैं, यहां पर एक और यहां पर तीन, पदों की संख्या बहुत कम है। यहां पर देखेंगे अगर वही सब चीजें हैं, शैक्षणिक योग्यता में अलग चीजें मांग लिया है, किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से प्रथम श्रेणी स्नातक उपाधि, प्रथम श्रेणी स्नातक उपाधि के साथ एमबीए बैंकिंग फाइनेंस में या फिर सीए या फिर आईसीडब्ल्यूए या फिर एमकॉम की डिग्री।
तो ये जो है ये अलग से आप एग्जाम देख सकते हैं, जो इस फील्ड वाले हैं वही इस एग्जाम को दे सकते हैं। शैक्षणिक योग्यता लिखी हुई है, खैर पदों की संख्या बहुत कम है, इसीलिए मैंने बोला था कि मैक्सिमम लोग जो एलिजिबल हैं वो उस एग्जाम के लिए, इससे पहले वाले विज्ञापन के लिए एलिजिबल हैं, और मैक्सिमम पद भी वहीं पे है सभी के लिए देखा जाए तो वो जिनका स्नातक है और साथ में पीजीडीसीए है। यहाँ पर पदों की संख्या देख पा रहे हैं, गिने चुने पद हैं तीन, दो, पांच, एक, छह और तीन, नौ, नौ ही पद हैं बस यहाँ पर। इसके लिए शैक्षणिक योग्यता देख सकते हैं आप, शैक्षणिक योग्यता लिखी हुई है। आपका प्रथम श्रेणी से स्नातक होना चाहिए, साथ में एमबीए बैंकिंग फाइनेंस में, सीए, आईसीडब्ल्यूए, एमकॉम की डिग्री ये मांगा है। देख सकते हैं वेतनमान लिखा हुआ है, उसकी आवश्यकता नहीं है। आयु देख सकते हैं, वही 21 साल और 35 साल की बात कर रहा होगा। ये देखिए 21 साल और 35 साल की बात किया है। अगर मैं इसकी बात करूं सिलेबस की, सिलेबस पे अगर मैं आता हूं, ये देखिए तो वही भाग एक भाग दो है। भाग दो में आप देख सकते हैं, भाग दो में सामान्य ज्ञान, गणित एवं तार्किक योग्यता, हिंदी भाषा ज्ञान, अंग्रेजी भाषा ज्ञान, कंप्यूटर हट गया यहां से। और जो था ये देखिए अधिनियम वाला सेक्शन, इसको भाग तीन में सेपरेट रखा है, भाग तीन में सेपरेट रखा है। थोड़ा सा चेंज देख सकते हैं आप, भाग एक सेम है, भाग दो में कंप्यूटर हट गया है और अधिनियम वाले को भाग तीन में सेपरेट रखा है। कहां से कितने प्रश्न पूछे जाएंगे देखेंगे। मेरिट कैसे बनेगा देखिए लिखा हुआ है, वही भाग एक से पचास परसेंट या उससे अधिक लाना है आपको। उसके बाद क्या लिखा हुआ है, ऐसे अभ्यर्थी जो भाग एक परीक्षा में न्यूनतम 50 परसेंट अंक या उससे अधिक अंक अर्जित करते उन्हें पात्र मानते हुए उनके द्वारा लिखित परीक्षा भाग दो और भाग तीन में प्राप्त कुल अंकों एवं साक्षात्कार में प्राप्त कुल अंकों के आधार पर मेरिट सूची तैयार की जाएगी। तो यहां पर साक्षात्कार भी बोल रहा है, यहां पर साक्षात्कार भी बोल रहा है। तो यहां पर थोड़ा सा आप देख सकते हैं, यहां पर देखेंगे तो एक लाइन और ऐड किया है, सहायक प्रबंधक पद पर सीधी भर्ती चयन हेतु साक्षात्कार नहीं लिया जाएगा। मतलब सहायक प्रबंधक के लिए आपका साक्षात्कार नहीं होगा, बाकी के लिए साक्षात्कार लिखा है। तो यहां पर थोड़ा सा देखिए, यहां पर यह भी मेंशन किया साक्षात्कार हेतु अंक परीक्षा के कुल अंकों के 10% होंगे। इसको थोड़ा सा आप देख लीजिएगा, ये वाला विज्ञापन थोड़ा सा आप देख लीजिए। ये विज्ञापन जो है, जो कि अलग से उसी डिपार्टमेंट के बच्चों के लिए है, जो उस विभाग में उस स्ट्रीम से स्नातक किए हैं प्रथम श्रेणी से और एमबीए वगैरह जो डिग्री रखे हैं उनके लिए है। तो मैक्सिमम लोग जो अप्लाई करेंगे, मैक्सिमम लोग जो अप्लाई करने वाले हैं वो मैक्सिमम लोग अप्लाई करेंगे ये वाले के लिए, ये वाले के लिए, जैसा कि मैंने बताया मैक्सिमम लोग जो अप्लाई करेंगे ये अप्लाई करेंगे ये वाले पदों के लिए। देख सकते हैं आप, कार्यालय सहायक के पद हैं सत्रह, उसके बाद देख सकते हैं सहायक प्रबंधक, सामान्य सहायक और समिति प्रबंधक, ये है। मैक्सिमम लोग इसके लिए अप्लाई करेंगे क्योंकि तीन सौ अंठानवे में मैक्सिमम पद भी इसी परीक्षा के लिए हैं। अगर बात करें कि डिटेल्ड में सिलेबस, तो व्यापम के साइड में होगा सिलेबस, देख सकते हैं आप, कहीं पे जारी किया होगा व्यापम ने, देखते हैं एक बार।
ये देखिए सिलेबस जारी किया है इसने, ये देखिए देख सकते हैं आप, कार्यालय सहायक, सामान्य सहायक, सहायक प्रबंधक और समिति प्रबंधक। समय होगा दो घंटे, कुल प्रश्न सौ, कुल अंक सौ। देख सकते हैं छत्तीसगढ़ का सामान्य ज्ञान पूरा डिटेल्ड सिलेबस है, दस प्रश्न दस अंक का। छत्तीसगढ़ी भाषा का ज्ञान इसमें लिखा हुआ है डिटेल्ड सिलेबस, दस प्रश्न दस अंक का, कुल बीस प्रश्न बीस अंक के हो गए। इसके बाद भाग दो में सहकारिता अधिनियम एवं बैंकिंग संबंधी पच्चीस प्रश्न पच्चीस अंक के। इसके बाद आप देखेंगे तो सामान्य ज्ञान में क्या-क्या पढ़ना है, दस प्रश्न दस अंक का। इसके बाद गणित एवं तार्किक योग्यता दस प्रश्न दस अंक का। इसके बाद हिंदी भाषा का ज्ञान दस प्रश्न दस अंक का। अंग्रेजी भाषा का ज्ञान दस प्रश्न दस अंक। कंप्यूटर संबंधी ज्ञान पंद्रह प्रश्न पंद्रह अंक। अस्सी प्रश्न हो गए भाग दो से। महायोग मतलब भाग एक और भाग दो का कुल मिला के सौ प्रश्न सौ अंक का रहेगा। इतना मेंशन किया है इसमें, देख सकते हैं ये सिलेबस अलग से मेंशन किया है, डिटेल्ड सिलेबस है। तो भाग एक में आपको पचास परसेंट लाना अनिवार्य है, भाग एक में बीस में से आपको मिनिमम दस नंबर लाना अनिवार्य है, तब आपका ये भाग दो चेक होगा, मेरिट बनेगा भाग दो से। समय कम है तो हम जो आपको बैच बता रहे हैं, इस जो बैच की बात मैं कर रहा हूं, इस बैच में चार घंटे जो क्लासेस लगेंगी, वो चार घंटे क्लासेस कैसे लगेंगी, तो एक क्लास हम लगाएंगे आपके सहकारिता अधिनियम एवं बैंकिंग संबंधी जो सेक्शन है, एक क्लास इसकी लगेगी, एक लगेगी आपकी लैंग्वेज की, एक लगेगी आपकी मैथ्स की और एक लगेगी आपकी जीएस की। जीएस में छत्तीसगढ़ का सामान्य अध्ययन, क्योंकि छत्तीसगढ़ का सामान्य अध्ययन कराएंगे तभी तो इसको क्वालिफाई करेंगे आप। तो चार क्लासेस होंगी, एक होगी ये देख सकते हैं आप सहकारिता अधिनियम एवं बैंकिंग संबंधी, एक होगी आपकी मैथ्स की, एक लैंग्वेज की क्लास लगेगी और एक लगेगी आपकी छत्तीसगढ़ का सामान्य अध्ययन। और बात करूं मैं संडे संडे को आपकी कंप्यूटर की क्लास हम मैनेज करेंगे। तो चार घंटे की क्लासेस होंगी, मैक्सिमम पोर्शन हम कवर कर देंगे बहुत अच्छी तरीके से। अगर मैं बात करूं एक और जो एग्जाम था, एक और जो एग्जाम था सेकंड वाला, उसके सिलेबस की, तो उसका सिलेबस भी देख सकते हैं, व्यापम की साइट में लिखा हुआ है। ये देखिए, छत्तीसगढ़ का सामान्य ज्ञान दस प्रश्न, छत्तीसगढ़ी भाषा दस प्रश्न, उसके बाद सामान्य ज्ञान बीस प्रश्न आ गया यहां पर, सामान्य ज्ञान का बीस प्रश्न, कंप्यूटर को हटा दिया है ना। गणित एवं तार्किक योग्यता दस प्रश्न, इसके बाद देखिए हिंदी भाषा का ज्ञान दस प्रश्न, अंग्रेजी भाषा का ज्ञान दस प्रश्न, कुल पचास प्रश्न हो गए। और यहां पर ये वाले सेक्शन से प्रश्नों की संख्या बढ़ा दिया है, अधिनियम वाला और प्रबंधक प्रबंधन संबंधी यहां से तीस प्रश्न कर दिया, तीस अंक का, तीस प्रश्न तीस अंक का, तो सौ प्रश्न हो गए कुल सौ अंकों के। तो इसके लिए पद कम है और ये विभागीय परीक्षा बोल सकते हैं इसको। तो बात मेन जो हो रही है यहाँ पर, मेन जो बात हो रही है वो मेन बात हो रही है आपके ये वाले सिलेबस की, देख सकते हैं ये जो आपका सिलेबस है ये वाला मेन बात इस सिलेबस की हो रही है।
तो ये जो एग्जाम है बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बहुत सारे पद हैं, आरक्षण नहीं है इस एग्जाम में, सारे पद मुक्त हैं, मतलब आरक्षण बिल्कुल नहीं है, और मैक्सिमम पद जो हैं उसके लिए आप लोग एलिजिबल होंगे, पीजीडीसीए और स्नातक होना चाहिए। तो तैयारी करिए और हमसे जुड़ सकते हैं आप इस एग्जाम के लिए, तैयारी के लिए। 11 सितंबर से कक्षाएं आरंभ हो रही हैं। वापस एक बार मैं बताना चाहूंगा, 11 सितंबर से कक्षाएं आरंभ हो रही हैं। समय शाम साढ़े चार बजे से साढ़े आठ बजे तक होगा। ऑफलाइन, ऑनलाइन, लाइव, रिकॉर्डेड, बहुत सारी सुविधाएं हैं। जल्द ही इस नंबर पे व्हाट्सएप करिए, आपको ऑनलाइन क्लास की लिंक दे दी जाएगी। इस एग्जाम के लिए अगर आप तैयारी नहीं कर रहे हैं तो भी आप तैयारी छोड़िए मत, आप इस बैच से जुड़ सकते हैं। आरआई, छात्रावास अधीक्षक, पटवारी, इन पदों के लिए तैयारी कराई जाएगी। 11 सितंबर से ये बैच आरंभ हो रही है, शाम साढ़े पांच बजे से साढ़े आठ बजे तक। ऑनलाइन क्लास के लिए आप लिंक ले सकते हैं, डेमो क्लास दो दिन का देख सकते हैं। तो बहुत अच्छी तरीके से आपको तैयार किया जाएगा। ये वाले बैच की फीस हमने एकदम न्यूनतम रखी है, एक महीने का ड्यूरेशन है लगभग, तो न्यूनतम फीस के साथ हम तैयारी कराएंगे। न्यूनतम फीस हमने इस बैच की रखी है, आप कांटेक्ट कर लीजिए, आपको सारी बातें बता दी जाएंगी। बात यह है कि सिलेबस को कैसे पूरा कराएंगे, तो सिलेबस को बहुत अच्छी तरीके से हम पूरा कराएंगे। देख सकते हैं, आप बोलेंगे सर कैसे सिलेबस पूरा हो जाएगा, आप बोलेंगे सर इतना बड़ा बड़ा सिलेबस रखा है कैसे पूरा होगा, सामान्य ज्ञान इतना बड़ा सिलेबस है, तो हम आपको गाइड करेंगे। सामान्य ज्ञान में तो प्रॉपर एक गाइडेंस देंगे, और हमने जो गाइडेंस दिया था महिला पर्यवेक्षक में, जो इंपॉर्टेंट चीजें बताई थी, मैक्सिमम चीजें वहां से कवर हो गई थी। ये वाले सेक्शन को बहुत अच्छी तरीके से पहले दिन से ही स्टार्ट किया जाएगा। छत्तीसगढ़ का सामान्य अध्ययन इस पे थोड़ा जोर दिया जाएगा, क्योंकि आप देखेंगे तो ये क्वालिफाई करने के लिए इंपॉर्टेंट है। भाषा पे क्लास चलेगी आपकी, मैथ्स की क्लास चलेगी ही, क्योंकि मैथ्स का सिलेबस बहुत बड़ा है, तो महीने भर में कैसे हो पाएगा ये, तो ये पूरी रणनीति के साथ तैयारी कराई जाएगी। प्रॉपर क्वेश्चंस होंगे पूरे पीडीएफ के फॉर्मेट में, पीपीटी बनी होंगी, क्वेश्चन आंसर के फॉर्मेट में आपको बहुत अच्छी तरीके से सिलेबस को पूरा कराया जाएगा। तो जुड़ सकते हैं आप। बाकी हिंदी, अंग्रेजी ये सब तो महीने भर में आपको बहुत अच्छी तरीके से करा देंगे। कंप्यूटर की क्लास भी हम आपकी लगाएंगे। तो इस बैच से जुड़िए और अपनी तैयारी को बहुत अच्छी दिशा प्रदान कर सकते हैं। इसके अलावा आप हमारे यूट्यूब चैनल से भी जुड़ सकते हैं और अपनी तैयारी को एक अच्छी दिशा दे सकते हैं। आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे चलकर हम हो सकता है मैराथन क्लासेस प्लान करें इस एग्जाम के लिए भी, तो हमारे यूट्यूब चैनल से भी जुड़ सकते हैं आप। सब्सक्राइब कर लीजिए, अगर नहीं किए होंगे तो उसका नोटिफिकेशन आ जाएगा। अगर हम मैराथन क्लास लेकर आते हैं तो उसका नोटिफिकेशन आ जाएगा। तो हमारे यूट्यूब चैनल को भी आप सब्सक्राइब कर लीजिए, वहां पे भी बहुत अच्छे अच्छे कंटेंट हम आपको प्रोवाइड करेंगे। तो एक बहुत बेहतर तरीके से तैयारी कराएंगे। तो जल्द ही अपना फॉर्म भर लीजिए आप, क्योंकि बहुत सारी वैकेंसीज हैं, मतलब तीन सौ अंठानवे पद बहुत बड़ी वैकेंसी है, और आप जितना जल्दी हो सके फॉर्म भरिए और वेट मत करिए कि बाद में फॉर्म भरेंगे, गलतियाँ होती जल्दबाजी में। अभी आराम से समय है, फॉर्म भरिए और तैयारी में लग जाइए। एक सही दिशा अगर आपको चाहिए, एक प्रॉपर दिशा जो आपको चाहिए जिससे तैयारी हो पाए। देखिए, मैं ये तो नहीं बोल रहा कि हम पूरी तैयारी करा देंगे, एक एक टॉपिक पढ़ा देंगे एक महीने में, लेकिन ऐसी तैयारी करा देंगे कि आपका एग्जाम निकल जाए, जो हमने किया भी है, इसीलिए आपको बोल रहा हूं मैं, हमने किया है ये काम। तो जुड़िए 11 सितंबर से शाम साढ़े चार बजे से साढ़े आठ बजे तक। चलिए, इस नंबर पे व्हाट्सएप कर दीजिए, आपको लिंक दे दी जाएगी। मैं आपसे मिलूंगा अगले वीडियो में, एक नया वीडियो बनाऊंगा जिसमें रणनीति पूरी बताऊंगा किस प्रकार से तैयारी की जा सकती है मैथ्स की, जो 10 नंबर का सेक्शन है मैथ्स का, किस प्रकार से किन किन चीजों को पढ़ा जा सकता है, क्योंकि व्यापम का दायरा एकदम सीमित है, पता है व्यापम कहां कहां से क्वेश्चन उठाता है। तो बातचीत करेंगे, बहुत लंबा वीडियो हो गया है, मैं आपसे मिलूंगा कुछ और बातों के साथ, कुछ और भी बातें करनी थी मेरे को, एक रणनीति क्या होनी चाहिए, किस प्रकार से तैयारी करनी चाहिए, और भी बातें करनी थी। फिलहाल इतना ही, मैं मिलूंगा अगले वीडियो में कुछ नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।